हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ना बहुत ही टेस्टी चटपटी सी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ, जो आपको बहुत पसंद आएगा। और सबसे अच्छी बात पता है क्या है कि हमने जो सब्ज़ी में आज एक सब्ज़ी डाल रही हूँ, उसे खुद ही अपने गार्डन में ग्रो किया है। तो इस तरह से मैं एक किचन गार्डन भी थोड़ा-थोड़ा रखती हूँ, जिससे कि कभी भी अचानक से ज़रूरत पड़े तो मैं अपने गार्डन से ही तोड़ करके सब्जियों में डाल दूँ। तो ये जो देख रहे हैं सब्जियों में एक एक करके तोड़ रही हूँ पत्तियाँ, मैं ये तीसरी बार हार्वेस्ट कर रही हूँ। तो ज़्यादा कुछ नहीं, कोई भी पॉट हो आपके पास और कोई भी फूलों का पौधा लगा रखा है तो ये ज़्यादा जगह नहीं लेता, पॉट के किनारे किनारे ही जो है आप इसे ग्रो कर सकते हैं। तो बहुत टेस्टी लगता है जब आप इसे सब्जियों में डाल करके यूज़ करिएगा। तो देखिए कि कितना सारा जो है पत्तियाँ टूटी है हमारे गार्डन से, किचन गार्डन से। तो आप इसे ज़रूर ग्रो कर लीजिए। आप समझ भी गए होंगे कि ये पत्तियाँ किस चीज़ की है। जी हाँ, ये प्याज की पत्तियाँ हैं जिसकी जड़ें जो है छोड़ करके मैंने इस तरह से कटिंग करती हूँ प्याज की, और उसे क्या करती हूँ, पॉट में ही साइड साइड में लगा देती हूँ। तो या तो आप एक पॉट ले लीजिए छः इंच का, आठ इंच का, और उसमें अच्छा खासा दस बारह प्याज इस तरह से ग्रो कर दीजिए। तो आपको जो है ना फ्री में ही ये पत्तियाँ मिल जाएगी। दस से बारह दिन में ही ये ग्रो कर जाती है और कम से कम आप आराम से तीन से चार बार इसे हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो आज इसी की जो है मैं aloo ki sabji में, भाजी में इसको यूज़ करूँगी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो दो आलू को मैंने कट करके साइड में रख दिया है वॉश करके। और अब जो है यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई चढ़ाई है। लोहे की कढ़ाई में हमने सरसों का तेल डाला है। तेल जब गर्म हो गया तब हमने इसमें छोटा चम्मच जो है मेथी दाना डाला है और दो तीन पिंच जो है हमने इसमें हींग डाल दिया है। अब इसमें जो है हमने आलू जो धो के रखे थे छोटे छोटे टुकड़े में कट करके, अब उसको हम इसमें डाल देंगे। आलू डालने के बाद जो है हम इसे एक दो बार चला देंगे और चलाने के बाद जो है हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद फ्रेंड्स हम इसे जो है ढक करके पकाएंगे जब तक हमारा आलू अच्छे से लाल नहीं हो जाता और वो अच्छे से पक नहीं जाता है। तो इसमें हम आलू पकने के बाद आधा छोटा चम्मच जो है लहसुन डालेंगे और आधा छोटा चम्मच जो है हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डालने के बाद जो है हम इसमें फिर आधा चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इन मसालों को डालने के बाद हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे, ज़्यादा देर तक के लिए नहीं। और जब ये मसाले भून जाएंगे तब हम इसमें एक स्पेशल मसाला और जो है वो ऐड करेंगे। जी हाँ, बहुत ही ख़ास मसाला है। अगर ये आपने बना, क्योंकि जो जो मिर्च होती है ना, लाल मिर्च, उसमें ये हम मसाला भर करके बनाते हैं अचार बनाने के लिए। तो ये वही मसाला है। अगर ये आपके पास है तो ठीक है, नहीं है अगर आपके पास तो आप इसे क्या करिए, इसकी जगह पर चाट मसाला एक छोटा चम्मच वो डाल दीजिए, पर डालिएगा ज़रूर। या तो ये अचार का मसाला है वो मिक्स करिए, नहीं तो इसकी जगह पर आप चाट मसाला यूज़ करिए। अब इस मसाला को डालने के बाद बस दो से तीन बार इसको हम अच्छे से आलू के साथ चलाते हुए मिक्स कर देंगे, भूनना नहीं है ज़्यादा। और जो मैंने बारीक कट करके प्याज की जो पत्तियाँ रखी है वो अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये पत्तियों की जो साथ जो आलू की भाजी बनती है ना, बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे ज़रूर एक बार इस्तेमाल करिएगा। अगर ये आपको मार्केट में मिल जाती है तो ठीक है, नहीं मार्केट में मिलती है तो कोई नहीं, आप इसे पॉट होगा ही, पौधे ज़रूर लगाते होंगे। बस इसे तीन, दो से तीन घंटे की धूप चाहिए अच्छे से ग्रो करने के लिए, तो आप वहाँ पर लगा दीजिए। कुछ नहीं करना है, प्याज को आप बस बीज का पार्ट छोड़ के बाकी से किनारे निकाल दीजिए और वो जड़ का पार्ट जो है वो मिट्टी में आप दबा दीजिए। ज़्यादा नहीं इंतज़ार करना पड़ेगा, दस से बारहवें दिन में ही आपको अच्छी खासी जो ये पत्तियाँ हैं आपको मिल जाएगी। और जब तीन से चार बार हार्वेस्ट कर लीजिए तो फिर दूसरा प्याज उसी तरह से कट करके आप फिर से अपने किचन गार्डन में ग्रो कर लीजिए। तो कुछ कुछ चीज़ें जो होती है ना फ्रेंड्स, पुदीना, धनिया पत्ती, मेथी, ये सब होती है, छोटे छोटे से पॉट में भी जो है आप लगा करके ग्रो कर सकते हैं। और अचानक से जब ज़रूरत पड़े तो उसे तोड़ करके आप अपनी अच्छी खासी फ्लेवर वाली सब्जी भी बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर दो बातें की ना, एक तो प्लांट लगाना बता दिया, दूसरा हमने aloo bhaji की जो है अच्छी सी चटपटी सी सब्जी बनाना भी बता दिया। तो मेरा चैनल फ्रेंड्स इसी पर है, प्लांट से भी रिलेटेड है और फिर आ, swad khazana से भी रिलेटेड है। तो आप हमारे चैनल्स पे नए हैं, अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर जो है हमारी सब्जी है तैयार हो चुकी है। हमने प्याज के जो डाले हैं पत्तियाँ उसको बिना ढके ही अच्छे से चला करके भून लेंगे। थोड़ी क्रिस्पी भी बन जाएगी, बहुत टेस्टी लगेगा। आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा इस सब्जी को बनाने के लिए। और प्लांट्स जो है प्याज वो आप ग्रो भी कर लीजिएगा। देखिए बहुत अच्छा लगेगा जब आप खुद से ग्रो करके उसे तोड़ करके हार्वेस्ट करेंगे तो बहुत अंदर से ना एक अच्छी, मतलब बहुत अच्छी सी एक फीलिंग आती है, बहुत खुशी मिलती है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करिए। और प्लांट्स लवर हैं और प्लांट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ भी सकते हैं। हम फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।